So welcome to this particular session. कैसे हम अपनी लाइफ में एक peace को क्रिएट करेंगे, how to live a blissful and happy life. So ये हमारा आज का मेन टॉपिक होगा और नेक्स्ट 20 टू 30 मिनट्स में मैं बहुत डीपली आपके साथ एक कॉन्सेप्ट को शेयर करूंगा, जिस पर्टिकुलर टेक्निक को मैंने अपने ऊपर अप्लाई किया था इन 2020 और 2021 में भी, और मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले थे। फ्रेंड्स, इस सेशन को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आपको एक नोटबुक और पेन लेकर आप बैठ जाएं, जिससे कि मैं टेक्निक्स जो मैं शेयर करूंगा आपके साथ, आप इमीडिएटली उसको एज ए नोट्स अपने पास रख पाएँ और फ्यूचर में आप उसको एज ए रेफरेंस भी यूज़ कर सकते हैं। So you have thirty to forty seconds, आप नोटबुक और पेन लेकर बैठ जाएं और then फिर मैं आपके सेशन को स्टार्ट करूंगा। फ्रेंड्स, आज का जो टाइम है आफ्टर कोविड स्पेशली ये देखा गया है कि जितने भी वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं एंड जो भी बिजनेस पर्सन हैं, उनकी जब इंटरव्यू होती है, वो जब जॉब के बारे में बात करते हैं तो आज के एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर आ गया है कि जो वो मेंशन करते हैं कि जो वो कंसीडर करते हैं कि पैसा कितना मिल रहा है ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट इसके साथ साथ मैं फैमिली को कितना टाइम दे पाऊंगा, मुझे खुद के लिए कितना टाइम मिल पाएगा, या फिर मेरी लाइफ में peace कितना होगा। तो अब ये भी बहुत ज़्यादा लोगों की डिमांड होने लगी है। लोग अब बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, कोई ओसीडी हो गया किसी को, या फिर किसी को पीटीएसडी, बहुत सारे अलग-अलग साइकोसोमैटिक डिजीज़ हैं जो लोग सफ़र कर रहे हैं आज के टाइम पर। और इससे वो बचने के लिए पैसों से भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए आज के टाइम पे रेडी हो रहे हैं कि अगर किसी को वन लाख मिल रहा है तो वो नाइन्टी थाउजेंड भी चलेगा, लेकिन उसको लाइफ में peace चाहिए, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं चाहिए, काम का बहुत प्रेशर नहीं चाहिए। ऐसी जॉब को लोग ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं और ऐसी फील्ड में लोग ज़्यादा जाना चाह रहे हैं, क्योंकि लोगों के आसपास आज इस तरह का सिचुएशन बना हुआ है कि अगर मैं एक टेंशन की बात करूं या स्ट्रेस की बात करूं तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, उसमें से आपके पास भी कुछ एक रीजंस हो सकते हैं, आप उनसे रिलेट कर सकते हैं कि हो सकता है कि आपके पास पास्ट के कुछ ऐसे ट्रिगर्स पड़े हों जो आपको बार-बार वो हिट कर रहा है, बार-बार वो ट्रिगर हो जा रहा है और आपको वही चीज़ें याद आ रही हैं, वही चीज़ें लग रहा है कि मेरे लाइफ में बार-बार ऐसा क्यों हो रहा है। एक और रीज़न हो सकता है कि आपके आसपास ऐसे कुछ लोग रह रहे हैं जो आपको इस तरह की वर्ड्स बोल रहे हैं या फिर उनका बिहेवियर ऐसा है जिनसे आपको बार-बार उसी मोड में जाना पड़ता है और आपको एक पेन फील होता है या फिर आपको लगता है कि बहुत डिफिकल्ट लाइफ हो रही है। और तीसरा ये भी हो सकता है कि हम कई बार अपने फ्यूचर को लेके सर्टेन नहीं हो पाते हैं। हमें लगता है कि हमारी जॉब का क्या होगा, बिजनेस क्या क्या होगा, या फिर हमारे बच्चे पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे, मैं अपने पेरेंट्स को एक बेहतर लाइफस्टाइल कैसे दे पाऊंगा, मेरी जिम्मेदारी जो है मैं उसको पूरा कैसे करूंगा। ये सारी की सारी चीज़ें चलती रहती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। फ्रेंड्स, देखा ये गया है कि समस्याएं या फिर प्रॉब्लम जो आ रही है हमारे सामने में, रीज़न चाहे जो भी हो, कई बार हम अपने अप्रोचेस को ही बदल लेते हैं। इसको मैं एक एग्जांपल से बताऊंगा। एक स्टूडेंट से पूछा गया कि वेयर आर यू फ्रॉम, वो स्टूडेंट बोलता है कि आई एम फ्रॉम तिरुवनंतपुरम। तो वो टीचर उससे बोलता है कि नाउ स्पेल इट. तो वो स्टूडेंट बोलता है sorry sir, I belong to Goa. तो कहने का मतलब क्या है कि हम जब चैलेंजेस हमारे पास आते हैं तो हम अपने अप्रोचेस को बदल देते हैं। आई I mean mean, हम उस प्रॉब्लम को फेस नहीं करते, हम कुछ एक नया तरीका ढूंढ लेते हैं इससे बचने का। और मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे शेयर करना चाहूँगा कि ये जो तरीका हम ढूंढते हैं नोइंगली और अननोइंगली, कई बार अननोइंगली हमारे पास ऐसी हैबिट्स आ जाती हैं, हमारे ऐसे बिहेवियर्स डेवलप हो जाते हैं जो हम नहीं चाहते हैं। चाहे वो किसी को ड्रिंक करने की हैबिट हो, किसी को स्मोकिंग हो, किसी को ओसीडी भी हो, तो वो सारी चीज़ें ऐसे अनवांटेड बिहेवियर्स हमारे अंदर आ गए हैं, एंगर हो गया हमारा, कि हम ना चाहते हुए भी एक ऐसे बिहेवियर को अडॉप्ट कर लेते हैं जिनसे हम पीछा नहीं छुड़ा पाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में मैं आपको क्या बताऊंगा कि आपको एक, हो सकता है आपके पास एक क्वेश्चन आ रहा हो कि क्या ये सारी चीज़ें ठीक हो सकती हैं, क्या इन चीज़ों से हम छुटकारा पा सकते हैं जबकि हमारे पास इतनी सारी लाइबिलिटीज़ हैं, इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। तो मेरा आंसर होगा यहाँ पर हाँ, आप कर सकते हैं। अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको आज एक यूनिक तरीका बताऊंगा। फ्रेंड्स, सो आई होप आपने नोटबुक और पेन भी लेकर बैठ लिए होंगे और आप उसको नोट भी करिएगा जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कुछ बेसिक्स के ऊपर मैं आपके साथ यहाँ पर बात करूंगा। इन बेसिक्स में सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कि जो थेरेपी मैं आपके सामने में अभी शेयर करने के लिए जा रहा हूँ, ये बेसिकली पर्पस सेंटर्ड थेरेपी है। यानी कि अगर हमारे लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, चैलेंजेस आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा पर्पस जो है वो ब्लर हो रहा है। अगर हम ऐसा फील हो रहा है कि मैं रुक गया हूँ, मैं स्टक हो गया हूँ, या फिर हमें ऐसा फील हो रहा है कि मेरा कुछ होगा भी कि नहीं, फ्यूचर ठीक होगा भी जैसा मैं प्लान कर रहा हूँ, जैसा मैंने ड्रीम देखा है, तो मेरे आसपास ऐसे सारे लोग हैं जो मुझे आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपने पर्पस से डेविएट हो गए हैं। आपका पर्पस बना था या नहीं बना था, लेकिन आप उस जगह पे अब नहीं है, उस पर्पस को क्लियरली आप नहीं देख पा रहे हैं, राइट। और यहाँ पर दूसरी चीज़ मैं बताऊंगा इसी बेसिक वाले पार्ट में कि जो हम सोचते हैं, जो भी हम, जो हमारा थिंकिंग पैटर्न होता है, जो हम सोच पा रहे होते हैं, वही डिसाइड करता है कि हम कैसा फील करेंगे। वो वहाँ से हमारा इन्फ्लुएंस बनता है जो हम सोच रहे होते हैं, और जब हम फील करते हैं ये हमारा इन्फ्लुएंस करता है हमारे एक्शन को कि हम कैसा एक्ट करेंगे, हम क्या रिएक्ट करेंगे। सो बेसिकली हम डे टू डे लाइफ में जो भी एक्शंस को ले रहे हैं वो कहाँ से ट्रिगर हो रही है, जो हम फील कर रहे हैं, और जो हम फील कर रहे हैं वो कहाँ से ट्रिगर हो रही है, जो हम सोच रहे हैं।
तो अल्टीमेटली अगर हम जो सोच रहे हैं उसमें चेंजेस करेंगे तो ही हम हमारे एक्शंस को भी चेंज कर पाएंगे, और जब हमारे एक्शंस चेंज होंगे तो ही हम अपने लाइफ में रिजल्ट को क्रिएट करेंगे और रिजल्ट से हमारी जो ड्रीम है या डेस्टिनी है जिसको आप मानते हैं वो चीज़ें चेंज होने वाली हैं। तो अब क्वेश्चन आएगा कि कैसे, कैसे इसको हम करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको जो करना है उसके लिए आपको तीन चीज़ों को फॉलो करना होगा, तीन प्रिंसिपल को जीना होगा। पहला प्रिंसिपल मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँ, that is accept your feelings. कई बार एक एग्जांपल से मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप समुद्र के किनारे जाएं और आप जो उसकी वेव होती है आप उसको एक के बाद एक के बाद उसको कवर करना चाहें तो आप देखेंगे कि आप एंडलेस ओशन के बीच में हैं, क्योंकि आपने वेव को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी तरीके से हमारे पास ऐसे कुछ थॉट्स आ रहे हैं, हमारे पास कुछ ऐसे फीलिंग्स जनरेट हो रही हैं जिसके कारण जिसको हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप एंड ऑफ द डे यही फील होगा कि मेरे पास बहुत सारी फीलिंग्स हैं, बहुत सारे ऐसे थॉट्स हैं जिससे मुझे छुटकारा पाना है, और आप और पहले से ज़्यादा प्रॉब्लम में होंगे। और थिंकिंग क्या होगी आपकी, और नेगेटिव जाएगी, फीलिंग और नेगेटिव बनेगी, एक्शन आपके और ज़्यादा नेगेटिव होंगे, जिससे आपके रिजल्ट गड़बड़ होने शुरू हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो जो है आपके पास, जो चीज़ें चल रही हैं आपके लाइफ में, उसको आपको एक्सेप्ट करना है। किसी की जॉब छूट गई है, ओके, इसको एक्सेप्ट करना है कि मेरे पास अभी करंटली जॉब नहीं है। किसी के पास अच्छी हेल्थ नहीं है, कोई अनवांटेड बिहेवियर्स डेवलप हो गए हैं, एंगर बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेजीनेस हो रहा है, चीज़ों को कल पे टाल रहे हैं, तो सबसे पहला काम हमें करना है कि मुझे तो ये एक्सेप्ट कर लेना है कि हाँ, ये चैलेंज अभी मेरे पास है जिसको मुझे दूर करना है, एक्सेप्ट करना है सबसे first step. Step number two में आपको क्या करना है, सिर्फ एक क्वेश्चन अपने आप से करना है कि मुझे क्या करना चाहिए। Forget about any other thing, कुछ भी, लेकिन आपको सिर्फ ये सोचना है कि मुझे अभी क्या करना चाहिए। और आप देखेंगे कि आपके अंदर से एक आवाज़ आएगी कि हो सकता है आपको एक अगर हेल्थ के पर्पज से लो तो एक्सरसाइज करनी चाहिए थोड़ा सा, तो दो मिनट के लिए उस एक्टिविटी को कर लेंगे। हो सकता है आपके अंदर से आवाज़ आएगी कि मुझे बुक पढ़नी चाहिए, तो आप दो मिनट के लिए बुक पढ़ लेंगे। हो सकता है कि आपको ऐसी आवाज़ आएगी कि मुझे फैमिली के साथ दस मिनट का टाइम स्पेंड करना चाहिए, तो जाइए और फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर लीजिए दस मिनट के लिए, दो ही मिनट के लिए कर लीजिए। लेकिन वो जो थॉट आ रहा है आप उसको सिर्फ एक बार कंसीडर कर लीजिए। यहाँ पर इंटरनली क्या होगा आपके माइंड के साथ मैं शेयर करूं कि जैसे ही आप उस थॉट को कंसीडर करेंगे और उस थॉट को कंसीडर करने के बाद आपकी फीलिंग चेंज होगी, फीलिंग चेंज होगी तो आपको फील गुड वाली एक फीलिंग आएगी, और जैसे ही ये फीलिंग बनेगी तो माइंड का एक पैटर्न होता है, if it is good then let it be more, अगर ये अच्छा है इसको और होने दो, और वो आपको ऐसे थॉट्स और भी देगा जो आपको करने चाहिए। यानी कि आपके पास जो भी थॉट्स आ रहे हैं कि ये मुझे करना चाहिए और करते चले जा रहे हैं, तो एक तरह से आप जो पुराने पैटर्न्स बने हुए थे उसको आप बहुत आसानी से तोड़ पा रहे हैं, उस पैटर्न को आपने ब्रेक कर दिया है।
ज़रूरी नहीं है कि बहुत ज़्यादा करें, थोड़ा सा भी करेंगे, वन मिनट के लिए भी करेंगे, सिर्फ उस पैटर्न को तोड़ना है और उस थॉट को आपको कंसीडर कर लेना है, ऑनर कर लेना है पर्टिकुलरली। ये दूसरा प्रिंसिपल को आपको फॉलो करना है। एंड तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको हो सकता है कि पहले दिन पता ही ना चले, डिस्कवर योर लाइफ पर्पस। ये हो सकता है कि पता ही नहीं चले कि मेरे लाइफ का पर्पस क्या है, घर है, फैमिली को अच्छी एक सिक्योरिटी देनी है, एक अच्छी लाइफस्टाइल देनी है, अपने लिए खुद को टाइम देना है, ये सारी चीज़ें करनी है, but what is my ultimate purpose, ये कहते हैं कि बड़ा आसानी से आपको पता चलेगा, बट ऐसा नहीं कि तुरंत आपको पता चल जाता है। और इसीलिए आपको यहाँ पर इस टेक्निक के थ्रू मैं बताऊंगा कि बेसिकली आप अपने पर्पस को कैसे ढूंढेंगे, और वो जब क्लियर हो जाएगा तो फिर सारी चीज़ें ऑटोमेटिक क्लियर होनी शुरू हो जाएगी। जो चीज़ें ब्लर हो गई थी आप बेसिकली उसको आप क्लीन कर रहे हैं, जिससे कि आप लाइफ में जो भी ब्लिस नहीं है या फिर peace नहीं है या फिर आप कहीं फंसे पड़े हैं, वहाँ से आप निकल जाएंगे। सो आई होप कि आप रेडी हैं उन चीज़ों को लर्न करने के लिए। सो एक बार आप कमेंट में भी डाल देंगे रेडी टू लर्न या फिर आई एम कमिटेड, तो इस तरह के कमेंट्स आप डाल दें जिससे कि मुझे समझ में आ जाए कि आप सुन रहे हैं और आप सीखने के लिए तैयार हैं। So let's move on to the next part, that is phases. Phases को एलैबोरेट करने से पहले मैं आपके सामने आपके साथ एक एग्जाम्पल को शेयर करूंगा। बेसिकली जो मैं थेरेपी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ उसका नाम है morita therapy. तो शोमा मोरिता करके एक जेन मास्टर हुए जो जापान के थे, और उन्होंने बेसिकली पर्पस सेंटर्ड थेरेपी को डेवलप किया। जो वो क्या करते थे, हॉस्पिटल जाते थे, जो लोग हॉस्पिटल में बेड पर पड़े हुए हैं, उनको किसी भी तरह की कोई डिजीज़ है, तो चार फेजेस से उनको गुजारते थे। और ये ट्वेंटी और थर्टी डेज का पूरा एक फेजेस होता था कंप्लीट प्रोसेस। उसमें वो पहले फेज में पाँच से सात दिन तक लोगों को रखते थे, और इसमें क्या करते थे कि उन्हें वो डिजिटल वर्ल्ड से अलग करते थे। उनके पास नो मोबाइल, नो टेलीविज़न, आ, कोई परमिशन नहीं किसी से मिलने की, ना किसी से बात करने की, कुछ भी नहीं। उनको सिंपली बेड पर रहना है, लेटे रहना है या फिर बैठना है और अपने थॉट्स एंड इमोशन को ऑब्जर्व करना है। ये पहला काम उसको करना होता था। और ये सात से आई मीन पाँच से सात दिन तक कंटिन्यू करना है। इसमें आदमी एकदम बोर हो जाता है कि मैं बैठे बैठे क्या कर रहा हूँ, मुझे कुछ करना है। जैसे ही ये फीलिंग आती थी वो दूसरे स्टेज में जाता था, और जहाँ पर उनको बहुत ही आ, कुछ एक ऐसी एक्टिविटी करने की परमिशन थी जो एक ही थी, और वो था अपने थॉट्स एंड इमोशन को ऑब्जर्व करके नोट करना। उनके पास एक डायरी होता था और एक पेन होता था। जो भी थॉट्स आ रहे हैं, जो इमोशंस बन रहे हैं, उसको आपको नोट करते रहना है। चार से पांच दिन में इसमें भी एक बोरियत आ जाती थी, लेकिन ये पंद्रह दिन जो था, ये दस दिन जो होता था, ये बहुत ही अमेजिंग होता था। इसमें लोग उन चीज़ों के ऊपर सोचना शुरू कर देते थे जिनके बारे में वो कभी बचपन में सोचा करते थे। उन एक्टिविटीज़ को याद आना आई I mean mean, याद आना शुरू हो जाते थे उन्हें जिनको वो बचपन में भूल चुके थे। आज के टाइम में अपने प्रेशर, अपने काम के कारण वो भूल चुके थे। और तीसरे स्टेप में उनको एंटर किया जाता था फिर जहाँ पर उनको कुछ एक एक्टिविटीज़ करने की परमिशन थी, जैसे कि वो गार्डनिंग कर सकते हैं या फिर वो पेंटिंग कर सकते हैं या फिर वो किसी का स्केच बना सकते हैं, अपने कुछ आइडियाज़ क्रिएट कर सकते हैं, ऐसी कुछ चीज़ें। और अगर कुछ फिजिकली केपेबल हैं तो आप उसको भी कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये सात से आठ दिन तक जब इस फेज़ में रहते थे तो उस समय उन्हें ये फील होता था कि बेसिकली मैं अपनी लाइफ से चाहता क्या हूँ, मुझे किस चीज़ में मज़ा आ रहा है, एंजॉय मैं इस पर्टिकुलर काम को कर रहा हूँ, वो उसी जो तीसरे फेज़ में उन्हें समझ में आ जाता था। और जैसे ही ये तीसरा फेज़ कंप्लीट होता था, ये फील होना शुरू हो जाता था, ये क्लैरिटी मिल जाती थी, फिर वापस उसे उसी दुनिया में भेजा जाता था या फिर वापस हॉस्पिटल से बाहर निकाला जाता था, लेकिन एक कमिटमेंट के साथ कि आप इन चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे। एवरी डे आप बैठेंगे, एवरी डे आप अपने इमोशंस को ऑब्जर्व करेंगे, एवरी टाइम एवरी डे आप अपने जो एक्टिविटीज़ कर रहे थे तीसरे फेज़ में उनको भी आप करते रहेंगे, एक पर्पस के साथ आप इन चीज़ों को करते रहेंगे। और ऐसा पाया गया कि उन लोगों की फिर जो डिजीज़ है या फिर जो एक स्टक जोन क्रिएट होता है, वो चीज़ें होनी बंद होगी उन लोगों की, और वो लोग पहले से बेहतर लाइफ को जीना शुरू कर दिए। तो ये चीज़ें हम अपनी लाइफ में कैसे उतार सकते हैं, ये आपका एक क्वेश्चन हो सकता है कि ठीक है, वो तो हॉस्पिटल में थे तो वो सारी चीज़ें कर सकते हैं, हम वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, हमारे पास हमारी जॉब है, हमारी फैमिली है, हमारे पेरेंट्स हैं, खुद की ग्रोथ है, हमारा काम है, तो इसमें हम कैसे कर सकते हैं। आप लोगों में से कुछ लोगों कुछ लोगों ने सुना होगा कि विपासना एक मेडिटेशन होता है, एक प्रोसेस है, टेन डेज थर्टी डेज इस तरह के प्रोसेस में आप जाते हैं, बट आप हमेशा तो वहाँ नहीं जाके बैठ सकते हैं। आप घर में इसको कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ये मैं आपको आज शेयर करने के लिए जा रहा हूँ, राइट। सो अगर आप रेडी हैं इस पर्टिकुलर चीज़ को सीखने के लिए, कैसे आप इस फोर फेजेस को घर में क्रिएट कर सकते हैं, देन एक बार फिर से आप टाइप कर देंगे रेडी टू लर्न। तो इसमें जो फेजेस होगा, इसमें चार फेजेस होंगे और चारों फेजेस को आपको बहुत ध्यान से करना है। फर्स्ट फेजेस में होगा आपका आइसोलेशन एंड रेस्ट फेज। इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि किस टाइम पर आपको करना है। एंड आई वुड सजेस्ट कि आप मॉर्निंग टाइम में करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, चाहे वो थर्टी मिनट्स के लिए ही क्यों ना हो। बाद में आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं इसके टाइमिंग को। तो पहला जो thirty minute, forty minutes, one hour, two hour, three hour, ये आप देखो, अगर आप थ्री ओ क्लॉक पे उठ सकते हो, फोर ओ क्लॉक पे उठ सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है, बट मॉर्निंग आवर में ही करना है। उस समय आपको फेज वन को जो हॉस्पिटल में रहने वाले कर रहे थे उसको आपको करना है कि आपको सिंपली क्लोज, आई मीन चुप होके बैठना है और बिना किसी से बात किए, ना कोई बुक, ना कोई मोबाइल, ना कोई कोई भी नहीं उस टाइम पे, सिर्फ अपने साथ आप बैठेंगे और जो भी हो रहा है आपके साथ, जो भी विचार आ रहे हैं, जो भी थॉट्स आ रहे हैं, इमोशंस बन रहे हैं, उनको आपको सिर्फ ऑब्जर्व करना है सेवन डेज तक।
सेवन डेज में जब आप करेंगे, अगर ये एक घंटे तक कर सकते हैं तो बहुत बढ़िया है, बहुत मज़ेदार होगा ये सेशन आपका अगर आप इसको करना शुरू करेंगे तो। आईज क्लोज करके नहीं करेंगे, नहीं तो हो सकता है कि आप सो जाएं या फिर आप एक अलग स्टेट में चले जाएं। आप आईज ओपन करके आप सिर्फ बैठेंगे और अपने साथ रहेंगे, राइट। ये स्टेप नंबर वन होगा जहाँ पे आप आइसोलेशन एंड रेस्ट की स्टेट में होंगे। दूसरा आता है सात दिनों के बाद, इसमें आपका लाइट ऑक्यूपेशनल थेरेपी इसको हम कहेंगे कि इसमें आप उस टाइम पे जो थॉट्स, जो इमोशंस बन रहे हैं उसको आप भी नोट करेंगे, वही थर्टी मिनट्स में, वही वन आवर का अगर आप कर रहे हैं तो उसी में आपको सिर्फ नोट करना है। और नोट जब आप कर लेंगे, ये छः से सात दिन तक या पाँच दिन तक या दस दिन तक, जो भी आपका एक गैप बनेगा, अगर आप सेवन सेवन डेज तक का कर रहे हैं तो आपका ट्वेंटी एट डेज में हो जाएगा। तो उन सात दिनों में उन इमोशंस को आपको नोट कर लेना है। और नोट करने के बाद फिर आपका आएगा नेक्स्ट सेवन डेज में तीसरा फेज जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तीसरे फेज में आपको, आप देखेंगे कि आपके पास कुछ एक ऐसे थॉट्स आ गए, आपको किया कि मन करेगा कि हाँ मुझे इस काम को करना चाहिए, चाहे वो पेंटिंग क्यों ना हो, चाहे वो कुछ लिखने की ही क्यों ना हो, आप हो सकता है पोएम लिखना शुरू कर दें, या हो सकता है कि आप कुछ और भी बुक पढ़ने की आपको लगे, तो उस काम को आपको करना है उसी टाइम पे, राइट। जब आप उस टाइम पे कंप्लीटली सात दिनों तक वो भी करेंगे तो आप उस समय में, उस सात दिनों में आपको ये फील होगा कि इस काम को करते हुए मुझे ज़्यादा मज़ा आता है, और उस काम को करते हुए मैं ये फील करता हूँ कि मेरी पूरी बॉडी, मेरा पूरा सोल, मेरा माइंड बिल्कुल इन्वॉल्व होता है और बहुत एंजॉय करता है। तो ये वो चीज़ है आपको आपकी लाइफ की जिसको आपको कंटिन्यू करना है, जिसको लेकर आपको आगे बढ़ना है। हो सकता है कि writing and reading for one hour ये आपका एक लाइफ का ऐसा बन, ये पार्ट बन जाएगा आपका कि मुझे इसको तो करना ही करना है। तो अब जब आप फोर्थ वाले स्टेज में एंटर करेंगे कि वापिस आप इस वर्ल्ड में आएंगे, वापिस आप अपने काम में रहेंगे, तो इस एक काम को हमेशा करेंगे एवरी मॉर्निंग कि आप लिखेंगे और कुछ पढ़ेंगे। फिर आप देखेंगे कि ये काम को करते हुए बाकी जो सारी चीज़ें हैं लाइफ में आपके, वो आपको बहुत हेल्प कर रही है। आपका स्टक जोन बिल्कुल ख़त्म हो गया है, आप कई बार एंग्जाइटी आ रही है या फिर कई बार आपको लग रहा है कि सिचुएशन मेरे फेवर में नहीं, वो चीज़ें बदलनी शुरू हो जाएंगी। कैसे होगा, कैसे काम करती है, इसके ऊपर ना जाए, क्योंकि ये मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है, बट ये काम करना शुरू कर देती है। यहाँ पर फर्स्ट वाले स्टेज में मैं आपके साथ एक और पॉइंट ऐड करना चाहूँगा कि जब आप आइसोलेशन वाले स्टेज में रहते हैं, जब आप सोच रहे होते हैं, सिर्फ अपने आप को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं उस एक घंटे के लिए, तो बहुत सारे थॉट्स आएंगे। उस समय तो आप थोड़ा रिलैक्स भी होंगे, लेकिन बाकी के टाइम में जब आप अपने ऑफिस में रहेंगे, लोगों से मिलेंगे, अपने फैमिली मेम्बर्स, बाकी सारी चीज़ें, तो आपके अंदर बहुत सारी एंग्जाइटी भी डेवलप होगी, बहुत सारे डिस्कम्फर्ट भी डेवलप होंगे। तो आपको क्या करना है, एवरी नाइट।
एवरी नाइट आपको अपनी एंग्जाइटी को हैंडल करना होगा, आपको उसको दूर करना होगा। और इसको दूर करने के लिए अलग अलग टेक्निक्स हैं। एक टेक्निक्स मैं आपको यहाँ पे बहुत सिंपल बता देता हूँ। सिंपली आपको आइज़ क्लोज करके बैठना है और जहाँ कहीं भी डिस्कम्फर्ट आपको फील हो रहा है उसको आपको ऑब्जर्व करना और इमेजिन करना है कि एक डिवाइन वाटर मेरे ऊपर आ रहा है और डिवाइन वाटर आते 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 पूरे उसको वॉश करते हुए क्लीन करके चला जा रहा है। इस एक्टिविटी को आप पर्टिकुलरली कर लेंगे तो आप पहले से बहुत ज़्यादा बेटर फील करेंगे। सुबह वाला भी पार्ट आपको दिन भर के लिए एनर्जी देगा, रात वाला पार्ट जो दिन भर जो गार्बेज स्टोर हुआ है अननोइंगली उसको वो क्लियर कर देगा, जिससे कि आप अगले दिन के लिए एक बार फिर से रेडी हो जाएंगे। इस टेक्निक को मैंने अननोइंगली किया था, एग्जैक्टली नहीं किया था, बट कुछ चीज़ों को मैंने इसमें किया था जो मुझे बहुत हेल्प किया था उस टाइम पे, जिस टाइम पे सिचुएशन बहुत नेगेटिव हो रखा था, एकदम डर भी लग रहा था कि क्या होगा, पूरे वर्ल्ड का सब कुछ बंद है, सारी चीज़ें, बट इन चीज़ों को मैं कर रहा था। और मेरे पास, मेरे सामने में एक ये भी चीज़ें थी कि एक जो गोल है वो मेरा क्लियर हो रखा था कि मुझे यही काम करना है, क्योंकि उस समय मैंने, मैं नए नए बुक्स को पढ़ने की मेरी हैबिट थी। मुझे नॉर्मली मुझे मैं पूछता था कि क्या मुझे बुक पढ़ना पसंद है, मुझे लगता था नहीं, लेकिन जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मुझे एक अलग मज़ा आने लगा और फिर मैं बहुत सारे बुक्स को खरीदना शुरू किया और मैं उस काम को करना शुरू कर दिया, जिस वजह से पूरे लॉकडाउन में उस डिफ़िकल्ट फेज़ में मैं सर्वाइव भी किया। हुआ भी कोविड, लेकिन फिर भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, सर्वाइव भी किया, लोगों को हेल्प भी करी बहुत सारी सिचुएशन से, उस टफ सिचुएशन से निकालने में, राइट। तो ये आप करेंगे। Now the next point is very very important कि कई बार हमारे आसपास ऐसे लोग होते हैं जिनके कारण हमारा कुछ लॉस होता है, चाहे वो मेंटल लॉस हो, फाइनेंशियल लॉस हो, फिजिकल लॉस हो, किसी भी तरीके का लॉस हो, वो लॉस होता है। या दूसरे वर्ड्स में मैं बताऊं तो हमारे लाइफ में कुछ एक ऐसे डिफिकल्ट सिचुएशन क्रिएट होते हैं तो हम उसका जो रीज़न होता है वो हम किसी और को मानते हैं, हमें लगता है हम ब्लेम करते हैं दूसरों को। तो इससे भी आपको बाहर निकलना होगा। और इसमें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि 2020 में मेरे साथ आप ऐसा समझिए कि रिलेशनशिप का एक ब्रेकअप हुआ था, तो वो एक ऐसा जोन बन गया था मेरे लिए जहाँ पर मैं खुद को कैसे संभालूं और बिजनेस कैसे चलाऊं, लोगों की कैसे हेल्प करूं, पैसे भी कमाने हैं, सर्वाइव भी करना है, ये सारी चीज़ें चल रही थी और उस सिचुएशन का मैं जिम्मेदार किसी खास पर्सन को मान रहा था। फिर मैंने देखा कि एक्चुअल में वो रीज़न नहीं है। उस सिचुएशन से मैं बाहर कैसे निकला, आ, उसमें आपको ये एक मेडिटेशन काम आ सकता है जिसको हम नाइकन मेडिटेशन कहते हैं। ये भी एक जापानीज़ टेक्निक है जिसको आप अप्लाई करेंगे तो आप जो दूसरों को ब्लेम कर रहे हैं उससे आप खुद को बाहर निकाल सकते हैं। और इसमें आपको क्या करना है, तो उसमें आपको तीन क्वेश्चन पूछने हैं अपने आप से जब आप मेडिटेशन में जाएंगे। बेसिकली आप अवेयर रहेंगे, आप किसी स्टेट में नहीं जाएंगे और आप आंखों को बंद करके तीन क्वेश्चन अपने आप से पूछेंगे। पहला क्वेश्चन आप पूछेंगे, what have I received from person X. जो भी सामने वाला पर्सन है जिसको आप अपना मेन रीजन मानते हैं, जिसको हम ब्लेम कर रहे हैं, तो उनसे, उनके लिए आप पूछेंगे कि इस पर्सन से मुझे क्या मिला पॉजिटिवली, या फिर मैंने क्या सीखा, मुझे क्या फ़ायदा हुआ। इस तरह के क्वेश्चंस को आप खुद से पूछेंगे और आपका माइंड उन चीज़ों के ऊपर फोकस करेगा जो उन, उस आदमी से आपको मिला है, आपको फ़ायदा हुआ है, आप कभी खुश हुए हैं, आप कभी हंसे हैं, स्माइल किए हैं, ये सारी चीज़ों को वो दिखाएगा। नंबर वन। नंबर टू में आपको क्वेश्चन पूछना है, इसको आप एक से दो मिनट तक के लिए इसी मोड में रहेंगे और भी कुछ थॉट्स आएंगे। दो तीन मिनट के बाद आप फिर दूसरा क्वेश्चन आप पूछेंगे, what I have given to person X, मैंने क्या अच्छा दिया है उसे, राइट right? ये आपको अपने आप से पूछना है। तो आप जो अच्छा करेंगे ये तो खूब ज़्यादा ही आएगा कि मैंने उसके लिए ये भी किया है, मैंने उसके लिए अच्छे से सारी चीज़ें करी, ये खूब आएंगे, राइट। तो ये भी आपको करना है। और तीसरा, इस मोड में रहने के बाद तीसरा, जब आपका छः से सात मिनट के बाद आप आएंगे तो तीसरा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होगा और इसको आप बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करते हुए पूछेंगे खुद से, that is what problem have I caused person X. मेरी वजह से उसके लाइफ में क्या प्रॉब्लम हुई, यानी मैंने कौन सा प्रॉब्लम क्रिएट किया उसके लिए। और यहाँ पर आपका माइंड हो सकता है आपको बोले कि नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट किया है। वहाँ पर आपको शांत बैठना है और पूछना है खुद से कि एक्चुअल में मैंने क्या प्रॉब्लम को क्रिएट किया था सामने वाले पर्सन के लिए। और आप मतलब ऐसा लगेगा कि इतनी सारी प्रॉब्लम मैंने क्रिएट करी थी, एक भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे मिल गई, वो पॉइंट ही आपको ब्लेम गेम से बाहर निकाल देगा। फिर आप दोबारा ब्लेम नहीं करेंगे, क्योंकि आपने ये प्रॉब्लम क्रिएट करी थी, उस वजह से ये सारी चीज़ें हुई थी, उसके लिए ये सारी चीज़ें हुई, और अब मुझे क्या करना चाहिए। आप फिर से वापस इसी जगह पे जाएंगे कि मुझे क्या करना चाहिए, पर्पस सेंटर्ड, मेरा पर्पस अब क्या है और मुझे अब क्या सोचना है, क्या फील करना है, क्या किस तरह के एक्शंस को लेने हैं। और फिर आप आइसोलेशन, फिर आप occupational therapy, light occupational therapy, फिर आप return to the real world, आप इस प्रोसेस में जाएंगे, फेजेस में जाएंगे और यहाँ से आप एक बेसिकली एक लूप को तोड़ लेंगे और अपने लाइफ में आप एक चेंज को एक्सपीरियंस कर पाएंगे। So friend, this is all about today's web class जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टेक्निक थी जो मुझे आपके साथ शेयर करना था। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। अगर हाँ तो एक बार आप कमेंट में भी ज़रूर करिएगा, यस I am awesome, अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा। दूसरी चीज़, मैं एक और भी चीज़ आपसे शेयर करूँगा कि अगर आपको मेरे साथ वन ऑन वन सेशन करना हो, जिसमें कि आप किसी भी स्टक जोन में हो, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम से आप फेस उसको फेस कर रहे हैं, स्ट्रेस हो रहा है, एंग्जाइटी हो रही है, डिप्रेशन हो रहा है, तो मैं आपके लिए वन ऑन वन सेशन करूँगा, फ्री रहेगा, थर्टी मिनट का फ्री काउंसलिंग। मैं आपको कुछ एक टूल्स, कुछ एक टेक्निक्स, कुछ एक थेरेपीज देकर आपको कोशिश करूँगा बाहर निकालने की, और एक और रास्ता भी बताऊँगा उसमें भी कि कैसे आप और इस जर्नी पे आगे भी बढ़ सकते हैं, वो भी सारे टूल्स बताऊँगा, ये भी आप कर सकते हैं। दूसरा, मैं एक और चीज़ आपके साथ शेयर करूँगा कि अगर आप आई I mean mean, मेरे Facebook के पर्सनल ग्रुप जो मेरा है, जहाँ पर मैं लाइव सेशंस देता हूँ, अगर आप वहाँ पर नहीं हैं तो मैं आपको एक लिंक शेयर कर रहा हूँ जिसको कि आप क्लिक करके मेरे उस VIP community को आप ज्वाइन कर सकते हैं। वो एक प्राइवेट ग्रुप है, यहाँ पर मैं वीकली आपके साथ मिलता हूँ और आप मेरे लाइव सेशन को ज्वाइन भी कर सकते हैं। हो सकता है कुछ लोग वहाँ भी डायरेक्टली देखते हैं, तो नेक्स्ट वेंसडे जब भी सेशन होगा तो डायरेक्टली आप Facebook ऑन करके वहाँ डायरेक्टली देख सकते हैं इस पर्टिकुलर सेशन को। रिकॉर्डेड सेशंस भी वहाँ पे आप अवेलेबल रहेगा, कभी भी आप देख सकते हैं। So thank you very much for attending this session. मैं आपके साथ नेक्स्ट सेशन में भी मिलूंगा। तब तक keep learning and keep growing.